नमस्कार दोस्तों, GovExamInfo में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे उत्तराखंड वन दरोगा यानी कि उत्तराखंड फॉरेस्टर के एग्ज़ाम के लिए कृषि पर आधारित कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसमें हम लगभग 30 से 35 क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं, तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। और अभी आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए देखते हैं वीडियो को। तो सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय की स्थापना कब की गई? तो ये की गई थी जुलाई 1998, 1998 में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय की स्थापना की गई थी भारत में। अगला क्वेश्चन है, फल तथा सब्जियों को अत्यंत निम्नता पर रखकर संरक्षित किया जाता है, क्यों? क्योंकि निम्न ताप पर जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की जो दर होती है वो कम हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, परिरक्षित किए जाने वाले पदार्थों में नमक की कितनी मात्रा की आवश्यकता पड़ती है जिससे कि जीवाणुओं की वृद्धि नहीं हो पाती है? तो इसका राइट आंसर है 15 से 20 प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, संकर सरसों की उन्नत प्रजाति कौन सी है? तो इसका राइट आंसर है N R C H B five zero six. अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना कब की गई? तो ये की गई थी उन्नीस सौ तिरसठ में। अगला क्वेश्चन देखिए, बीज विकास उत्पादन एवं वितरण से संबंधित कार्यों को प्रावधानित करने के लिए भारतीय बीज अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? तो ये किया गया था उन्नीस सौ छियासठ में। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, भारत में बीज बैंक की स्थापना कब की गई? तो ये किया गया था उन्नीस सौ निन्यानवे से 2000 के बीच में। अगला क्वेश्चन है, जी ई ए सी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो जी ई ए सी का फुल फॉर्म होता है जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बीज अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है उत्तर प्रदेश वाराणसी में। अगला क्वेश्चन है, बीज की जीवन क्षमता का पता लगाने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है टेट्राजोलियम या ब्रोमाइड परीक्षण। टेट्राजोलियम या फिर ब्रोमाइड परीक्षण किया जाता है बीज के जीवन की क्षमता का पता लगाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, अधिकांश बीज कितने तापक्रम पर अंकुरित होते हैं? तो ये इसका राइट आंसर है 20 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर। अगला क्वेश्चन है, कृषि उपजों के विपणन कार्य हेतु सरकारी क्षेत्र में राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ की स्थापना कब की गई? तो ये की गई थी उन्नीस सौ चौहत्तर में। अगला क्वेश्चन, एगमार्क एक्ट भारत में कब लागू हुआ था? तो एगमार्क एक्ट भारत में उन्नीस सौ सैंतीस में लागू हो गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, एगमार्क का केंद्रीय कार्यालय कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है नागपुर में। अगला क्वेश्चन है, कृषि बाजार का नियंत्रण किया जाता है विपणन एवं निरीक्षण निदेशालय द्वारा। अगला क्वेश्चन है, खाद्य मिलावट निरोधक कानून कब पारित किया गया? तो ये किया गया था उन्नीस सौ चौवन में। कृषि वस्तुओं की मांग कैसी होती है? लोचहीन या निरपेक्ष मान। कृषि वस्तुओं की मांग होती है लोचहीन या फिर निरपेक्ष मांग मान। अगला क्वेश्चन, भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास परिसंघ ट्राइफेड की स्थापना कब की गई? तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ सत्तासी में की गई। अगला क्वेश्चन, सब्जी एवं मछली का बाजार किस प्रकार का बाजार है? तो यह है अति अल्पकालीन बाजार। इसके बाद है, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग द्वारा कितनी फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की गई है? तो इसका राइट आंसर है चौबीस फसलों के लिए न्यूनतम मूल्य न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय खाद्य निगम एफसीआई की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ में। अगला क्वेश्चन देखिए, किसान क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो ये की गई थी उन्नीस सौ अठानवे और निन्यानवे के बीच। अगला क्वेश्चन, किस समिति की अनुशंसा पर उन्नीस सौ सतासी में नए क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना पर रोक लगा दी गई थी? तो ये है विजय केलकर समिति द्वारा। अगला क्वेश्चन, ग्रामीण क्षेत्रों में बैंकिंग सुविधाएं उपलब्ध कराने हेतु वित्तीय समावेशन पर राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम का शुभारंभ 10 फरवरी 2011 को किया गया था और जिसका कि नाम था, नाम है स्वाभिमान। अगला क्वेश्चन, एक हेक्टेयर से कम भूमि वाले किसान को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है सीमांत किसान। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम न्यूनतम मजदूरी अधिनियम कब पारित किया गया? तो ये किया गया उन्नीस सौ अड़तालीस में। अगला क्वेश्चन, मिश्रित खेती किसे कहते हैं? फसलों के उत्पादन के साथ साथ पशुपालन और डेयरी, जिसमें पशुपालन और डेयरी दोनों शामिल हो फसलों के उत्पादन के साथ साथ, तो उसे कहते हैं मिश्रित खेती। अब देखते हैं भारत के कुछ प्रमुख केंद्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान। इसमें पहला है central arid zone research institute जो कि जोधपुर राजस्थान में है। उसके बाद है central food technology research institute जो कि मैसूर कर्नाटक में है। Central institute of medicinal and aromatic plant Lucknow Uttar Pradesh में है। Central potato research institute Shimla में है। राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है कटक उड़ीसा में। Central soil salinity research institute है करनाल हरियाणा में। इसके बाद है central tobacco research institute Rajahmundry Andhra Pradesh.
है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट नई दिल्ली में, Indian grassland and fodder research Jhansi में, Indian Institute of Forest Management Bhopal Madhya Pradesh में। इसके बाद Indian Institute of Horticulture Research Hesaraghatta Bangalore में। इसके बाद है Institute of Indian Institute of Pulse Research Kanpur में है और इसके बाद है Indian Institute of Sugar Cane Research जो कि लखनऊ में है। अब बात कर लेते हैं भारत में कृषि क्षेत्र की विभिन्न क्रांतियों की। तो इसमें सबसे पहले है भूरी क्रांति जो कि उर्वरक उत्पादन के लिए किया किया गया था। इसके बाद हरित क्रांति जो कि खाद्यान्न उत्पादन के लिए किया गया था। उसके बाद पीली क्रांति जो कि तिलहन उत्पादन के लिए हुआ था। सुनहरी क्रांति बागवानी फलोत्पादन। इसके अलावा बादामी क्रांति मसालों का उत्पादन एवं निर्यात के लिए किया गया था। गोल क्रांति आलू उत्पादन के लिए, श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन के लिए, रजत क्रांति अंडा एवं मुर्गी उत्पादन और नीली क्रांति मछली उत्पादन के लिए। इसके अलावा गुलाबी क्रांति झींगा उत्पादन के लिए हुआ था। तो दोस्तों ये था उत्तराखंड वन दरोगा के लिए कृषि पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसमें कि हमने कृषि पर आधारित कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करा। साथ ही साथ भारत की जो प्रमुख केंद्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान है उनके बारे में भी देखा। इसके अलावा भारत में कृषि की विभिन्न क्रांतियाँ जो हुई थी उसके बारे में भी डिस्कस करा है। तो दोस्तों इसी तरह के और भी वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।